हेलो ऑल, एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस लेक्चर सीरीज़ में, जहां पर हम कवर कर रहे हैं कि किस तरीके से हिमाचल प्रदेश हमारा एक फुल फ्लेज्ड स्टेट बनता है। जब भारत आज़ाद होता है 1947 में, तो उसके बाद हिमाचल प्रदेश आपका फॉर्म होता है, ठीक है। जो प्रिंसली स्टेट्स हैं वो मिलकर आपस में हिमाचल प्रदेश बनाते हैं, लेकिन हिमाचल प्रदेश हमारा उस टाइम पर राज्य नहीं होता है। फिर क्या होता है कि 1951 में हमने पढ़ा कि हिमाचल प्रदेश को एक लेजिस्लेटिव असेंबली दी जाती है, ठीक है। और अब हम उसी सीरीज में आगे बढ़ते हुए देखेंगे कि किस तरीके से हमें एक बार और हिमाचल की पॉलिटी में एक डाउन टर्न देखने को मिलेगा, एक लो प्रोफाइल देखने को मिलेगा, जो कि उस टाइम के लोगों को काफी परेशान करने वाला है, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की, जहां पर हम बात कर रहे हैं हिमाचल प्रदेश की रीऑर्गेनाइजेशन की। हम बात कर रहे हैं कि किस तरीके से हिमाचल प्रदेश को एक राज्य का दर्जा मिला, स्टेटहुड मिला, ठीक है। I hope कि आप लोगों ने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लिया होगा, और अगर आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, अगर आप नए हैं तो please do subscribe to our YouTube channel and also join our Telegram channel. Telegram channel पर आपको हमारे जितने भी सेशंस हैं उनकी फ्री पीडीएफ मिल जाएंगी, जिनको आप अपनी प्रिपरेशन में यूज कर सकते हैं। और टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। शुरुआत करते हैं लेक्चर की। देखिए, यहाँ पर लेक्चर शुरू करूँ इससे पहले मैं आपको बता दूं कि कुछ बच्चे हैं जिन्होंने काफ़ी सही आंसर दिए हमारे पिछले क्वेश्चन के, और ये बच्चे बहुत एक्टिव हैं हमारे यूट्यूब चैनल पर। इनमें मैं नाम लेना चाहूंगा अक्षय का, अजय का, दिनेश सिंह का, ठीक है। ये बच्चे वो हैं जिन्होंने जो मैंने लास्ट टाइम क्वेश्चन पूछा था उसका जो आंसर है वो करेक्ट दिया है, ठीक है। इन सब ने बिल्कुल सही आंसर बताया कि हिमाचल प्रदेश के पहले जो चीफ मिनिस्टर थे वो डॉक्टर वाई एस परमार थे, ठीक है। ये क्वेश्चन इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो HP Allied है या फिर नायब तहसीलदार का एग्जाम है वहां पर ये क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा जाता है, ठीक है। अब शुरुआत करें आज के लेक्चर की। हम बात कर रहे हैं उस पीरियड की जो है इंडिया में एक ट्रांजिशन का पीरियड। अभी क्या है कि जब भारत आज़ाद होता है तो उसके बाद जो स्टेट की फॉर्मेशन है वो टेम्पररी की जाती है in the form of part A, part B, part C, part D state. हमने पढ़ा भी है ना कि जब 26 जनवरी 1950 को हमारा देश जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो फोर्स में आता है, तो उस टाइम पर जितने भी भारत के स्टेट हैं, जितने भी भारत के राज्य हैं, उनको चार कैटेगरी में प्लेस कर दिया जाता है, part A, part B, part C, part D. और उस टाइम पर जो हिमाचल प्रदेश है उसको पार्ट सी स्टेट की कैटेगरी में रखा जाता है अलॉन्ग विद बिलासपुर, ठीक है। अब क्या होता है कि उसके बाद हिमाचल प्रदेश में एक लेजिस्लेटिव असेंबली बनाई जाती है, विधानसभा बनाई जाती है। अब क्योंकि बाकी स्टेट डिमांड कर रहे होते हैं, बहुत सारे ऐसे एरिया है जो डिमांड कर रहे होते हैं कि हमें भी एक राज्य बनाओ, हमें अलग से एक सेपरेट एंटिटी बनाओ, हम एग्जिस्टिंग राज्यों के अंदर खुश नहीं हैं, ठीक है। और स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन की मांग हो रही होती है, और जो स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन की मांग है या नए स्टेट्स की बनाने की मांग है, कहीं ना कहीं इसके पीछे लैंग्वेज एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है। बहुत सारे स्टेट हैं, बहुत सारे एरियाज हैं जो ये कह रहे होते हैं कि राज्यों को बनाएं लेकिन भाषाओं के आधार पर बनाएं। फॉर एग्जाम्पल, अगर मराठी स्पीकिंग एरिया है तो वहां पर एक मराठवाड़ा होना चाहिए, अगर तेलुगु स्पीकिंग एरिया है तो वहां पर एक तेलुगु देशम होना चाहिए। तो इस तरीके से आपकी जो डिमांड है नए राज्यों की on the basis of language, ये बहुत ज़्यादा उस टाइम एक्टिव थी।
तो इस पर्टिकुलर डिमांड को मीट करने के लिए जो उस टाइम की गवर्नमेंट थी वो बनाती है एक नया कमीशन, स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन। ये पहली बार नहीं बनाता ऐसा कमीशन, इससे पहले हमने देखा कि एस के धार कमीशन बन रखा है 1948 में, उसके बाद JVP committee Jawaharlal Nehru, Vallabhbhai Patel and Pattabhi Sitaramayya committee बनती है 1948 के एंड में, दिसंबर में। उसके बाद अब ये तीसरा कमीशन बन रहा है जो ये डिसाइड करेगा कि क्या लैंग्वेज के बेसिस पर हम भारत में राज्य बना सकते हैं, और इस कमीशन का नाम है फजल अली कमीशन। एक तीन मेंबर कमीशन है, ये बनता है 1953 में, हम इसके बारे में बात कर चुके हैं, ठीक है। और इसमें जो तीन मेंबर होते हैं वो कौन कौन से होते हैं? चेयरमैन साहब Fazal Ali, K M Panikkar and H N Kunzru. ये तीन मेंबर जो होते हैं सभी स्टेट से मिलते हैं, जो ऑलरेडी स्टेम स्टेट्स उनसे मिलते हैं, जो part A, part B, part C, part D category में उनसे मिलते हैं, उनके व्यूज जानते हैं और उसके बाद ही अपनी रिपोर्ट सबमिट करते हैं 1955 में, ठीक है। और जो फजल अली कमीशन है इसको मेन क्या टास्क दिया गया होता है कि आपका टास्क ये है कि आप बताओ कि लैंग्वेज के बेसिस पे हम राज्य बना सकते हैं, और उसके अलावा आप ये भी बताओ कि कौन से ऐसे पैरामीटर हैं जिनको फॉलो करके हम भारत में नए राज्य बना सकते हैं। तो ये कहते हैं कि देखो सिर्फ लैंग्वेज एक पैरामीटर नहीं होना चाहिए नए राज्य बनाने का। अपनी रिकमेंडेशन में कहते हैं कि सिर्फ लैंग्वेज एक पैरामीटर ना हो, उसके अलावा एडमिनिस्ट्रेटिव किस तरीके से एडमिनिस्ट्रेशन होगा उस पर्टिकुलर स्टेट का, क्या छोटे राज्य बना के एडमिनिस्ट्रेशन अच्छा हो जाएगा, या अगर राज्य अभी पर्टिकुलर जिस साइज का है उसी का रहे तो एडमिनिस्ट्रेशन अच्छा है। तो इन्होंने बोला कि एडमिनिस्ट्रेटिव जो मशीनरी है उसको भी ध्यान में रखना पड़ेगा अगर हम नए राज्य बनाना चाहते हैं। वेलफेयर ऑफ द पीपल, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर रहेगा जब हम नए राज्य बनाएं। और सबसे बड़ी बात कि इतने भी राज्य ना बना दे कि unity and integrity of the country affect हो, ठीक है। तो ये लगभग चार पैरामीटर देते हैं जिनके बेसिस पर ये कहते हैं कि नए राज्य बना सकते हो आप, और उनमें लैंग्वेज भी एक पैरामीटर होता है, ठीक है। अब जब ये 1955 में अपनी रिपोर्ट सबमिट करते हैं तो वहां पर हिमाचल प्रदेश को थोड़ा झटका लगने वाला है। अब क्या होता है कि जब ये रिपोर्ट सबमिट करते हैं तो जो कमीशन की पूरी रिपोर्ट है, जो कमीशन की मेजोरिटी वर्डिक्ट है, क्योंकि कमीशन में मेंबर कितने हैं? तीन, तो मेजोरिटी वर्डिक्ट का मतलब क्या है कि दो मेंबर एक पर्टिकुलर तरफ हैं और एक दूसरी तरफ है, तो मेजोरिटी वर्डिक्ट जो है वो कहीं ना कहीं हिमाचल के अगेंस्ट जाती है। और यहां पर बोला जाता है कि हम हिमाचल प्रदेश को मर्ज कर देते हैं विद दी पंजाब स्टेट, ठीक है। पेप्सू उस टाइम हट जाएगा, पंजाब स्टेट बनाया जाएगा पूरा एक बड़ा, और बोला जाएगा कि हिमाचल प्रदेश जिसका एरिया लगभग अट्ठाईस हजार स्क्वायर किलोमीटर है, इतना बड़ा राज्य नहीं है, इतना बड़ा एक एरिया नहीं है कि हम इसे सेपरेट राज्य बना दें, और ना ही ये यूनियन टेरिटरी बनाने की कंडीशंस को मीट करता है, तो हम इसको पंजाब में मर्ज कर देते हैं। दोस्तों आई होप कि आप सब जानते होंगे कि यूनियन टेरिटरी इंडिया में किस बेसिस पे बनाई जाती है। अगर आप लोगों को नहीं पता है तो मैं आपको एक लेक्चर, सेपरेट लेक्चर में बताऊंगा वो, और अगर आपको पता है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में बताइए कि व्हाट आर द क्राइटेरियाज जो एक इंडियन गवर्नमेंट फॉलो करती है in designating a particular area to union territory, ठीक है। तो यहां पर बोला जाता है मेजोरिटी वर्डिक्ट द्वारा, मेजोरिटी मतलब जो मेजोरिटी मेंबर हैं, दो मेंबर कहते हैं कि हम ये चाहते हैं कि जो हिमाचल प्रदेश है, क्योंकि ये बहुत छोटा एरिया है, इसको सेपरेट स्टेट नहीं बना सकते और ना ही पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा है कि हम इसे यूनियन टेरिटरी बना सकते हैं, तो इसको पंजाब के साथ मर्ज कर देते हैं।
और ये एक बहुत दुखद सूचना होती है for the people of Himachal Pradesh, क्योंकि कहीं ना कहीं वो चाहते थे कि हमारे देश में, हमारे राज्य में डेमोक्रेसी आए, हमें एक सेपरेट स्टेटहुड मिले, हमारी सेपरेट लेजिस्लेटिव असेंबली हो और ये स्टेट गवर्नमेंट हमें रूल करे जो कि लोगों के द्वारा चुनी गई हो, तो वो एक सेटबैक होता है। लेकिन यहाँ पर एक खुशी की बात यह भी होती है कि जो फजल अली कमीशन के चेयरमैन है फजल अली, ये अपनी वर्डिक्ट डिफरेंट देते हैं, ये डिसेंट करते हैं और ये बोलते हैं कि मैं मेजोरिटी वर्डिक्ट में शामिल नहीं हूं, मैं ये कहता हूं कि हिमाचल प्रदेश को एक पंजाब के साथ मर्ज ना करें, हिमाचल प्रदेश को एक सेपरेट एंटिटी की तरह ही रखें। ठीक है, अब इन्होंने ये नहीं बोला कि किस तरीके से स्टेट की तरह रखें या यूनियन टेरिटरी की तरह रखें, इन्होंने बोला कि हिमाचल प्रदेश को पंजाब में मर्ज करना ठीक नहीं रहेगा, हमें इसको सेपरेट एंटिटी ही रखना पड़ेगा। ठीक है, अब इसके दोनों के जजमेंट आने के बाद ये पूरी कमीशन की रिपोर्ट है और ये डिसेंट स्टेटमेंट है बाय दी चेयरमैन. इसके बाद जो डॉक्टर वाई एस परमार हैं, उस टाइप के चीफ मिनिस्टर, वो पूरी कोशिश करते हैं कि हिमाचल प्रदेश की सेपरेट एंटिटी जो आइडेंटिटी है वो बनी रहे। ठीक है, ऐसा ना हो कि हमें पंजाब में मर्ज कर दिया जाए। तो वो कहते हैं कि ठीक है, हमें सेपरेट एंटिटी अगर आपने बनाना है तो प्लीज बनाइए, हमें पंजाब में मर्ज मर्ज मत करिए, भले ही आपने हमारी लेजिस्लेटिव असेंबली लेनी है ले लीजिए, हमारे एरिया में आपने डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट नहीं देनी है तो भी चलेगा, बट प्लीज हमारी जो सेपरेट आइडेंटिटी है हिमाचल वाली वो हमें बरकरार रखने दीजिए, उसको हम मत करिए, हमें पंजाब से मर्ज मत करिए। तो इस पर्टिकुलर कोशिश के बाद डॉक्टर वाई एस परमार की हिमाचल प्रदेश को यूनियन टेरिटरी बनाया जाता है। हिमाचल प्रदेश जो कि अब राज्य है, स्टार्टिंग में 1956 में क्या होता है, यूनियन टेरिटरी। देखिए, अगर आप फजल अली कमीशन की रिकमेंडेशंस पढ़ें और उसके बाद के इफेक्ट देखें तो आपको देखने को मिलेगा कि इस कमीशन की रिपोर्ट के बाद सेवंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट होता है पास पार्लियामेंट में, और उसके साथ साथ स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट पास होता है। और उस एक्ट में जो स्टार्टिंग में हमारे पास 30 स्टेट हैं, सॉरी जो स्टार्टिंग में हमारे पास 30 स्टेट हैं in the form of part A B C D, इनको अब ट्रांसफॉर्म किया जाता है into the division of 14 states plus 6 union territories. अगर आप लोग 1956 का भारत देखें तो उस टाइम के भारत में 14 राज्य हैं और 6 यूनियन टेरिटरी हैं, और इन 6 यूनियन टेरिटरी में एक यूनियन टेरिटरी हमारी हिमाचल प्रदेश भी रहेगी। ठीक है, और ये यूनियन टेरिटरी सारी वो नहीं है जो अभी यूनियन टेरिटरी है। याद रखिए, मणिपुर इस टाइम पर यूनियन टेरिटरी है 1956 में, लेकिन अब यूनियन टेरिटरी नहीं है। हिमाचल प्रदेश इस टाइम पर यूनियन टेरिटरी है 1956 में, लेकिन अब यूनियन टेरिटरी नहीं है। तो हिमाचल प्रदेश को एक सेपरेट आइडेंटिटी दी जाती है in the form of union territory. और यूनियन टेरिटरी बनने का मतलब क्या है आप लोग समझते होंगे। यूनियन टेरिटरी बनने का मतलब यह है कि अब हिमाचल प्रदेश को कुछ सेक्रीफाइस करने पड़ेंगे। और ये सेक्रीफाइस क्या थे कि हिमाचल प्रदेश में अब लेजिस्लेटिव असेंबली नहीं रहेगी, ठीक है, no legislative assembly in Himachal Pradesh. पांच साल हमारे पास लेजिस्लेटिव असेंबली रही, लेकिन अब वो लेजिस्लेटिव असेंबली हमारे पास नहीं रहेगी, क्योंकि हम अब एक यूनियन टेरिटरी बन चुके हैं, हम एक राज्य नहीं रहे। इसके साथ साथ जो पॉपुलर गवर्नमेंट है, वो गवर्नमेंट जो कि लोगों के द्वारा चुनी गई थी, जैसे डॉक्टर वाई एस परमार को पहला चीफ मिनिस्टर बनाया गया। अब हिमाचल प्रदेश के लोगों के पास ये पावर नहीं है कि वो अपनी गवर्नमेंट चुने, अपना चीफ मिनिस्टर चुने, अपने एमएलए चुने, तो ये पावर भी हिमाचल प्रदेश से ले ली गई, ठीक है। तो ये कुछ नुकसान हुए after the state reorganisation act of 1956। लेकिन एक फायदा भी हुआ कि हिमाचल प्रदेश को बोला गया कि आप अपनी टेरिटोरियल काउंसिल रखो, और ये जो टेरिटोरियल काउंसिल रहेगी एक इलेक्टेड टेरिटोरियल काउंसिल रहेगी। यहाँ पर जो मेजोरिटी मेंबर होंगे, मतलब 40 आउट ऑफ 42, अगली स्लाइड में आपको बताऊंगा भी कि 40 में से जो 42 में से 40 मेंबर रहेंगे वो आपके इलेक्टेड मेंबर रहेंगे। और हिमाचल प्रदेश में थोड़ा सा जो ब्यूरोक्रेटिक स्ट्रक्चर है जो 1951 से पहले हमें देखने को मिलता है वो दोबारा आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर अब एलजी आपका मेन एग्जीक्यूटिव बन जाएगा हिमाचल प्रदेश का, और एलजी कहीं ना कहीं अपना जो रूल है वो चलाना शुरू करेगा, ठीक है। पॉपुलर गवर्नमेंट नहीं है, लोगों के द्वारा चुनी गई गवर्नमेंट नहीं है, तो कहीं ना कहीं अब जो पूरी एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी है वो आपकी एलजी के कंट्रोल में आ जाएगी। नो डाउट हमारे पास 1951 से लेकर 56 के बीच में भी एलजी थे, ठीक है। हमने पढ़ा कि हिम्मत सिंह जी हमारे पहले एलजी थे, तो अभी भी वो एलजी हैं और वो थे भी, लेकिन उस टाइम पर पॉपुलर गवर्नमेंट थी इक्यावन से छप्पन के बीच में, अब वो पॉपुलर गवर्नमेंट नहीं रहेगी, ठीक है। तो 31 अक्टूबर 1956 को जो हमारे चीफ मिनिस्टर थे डॉक्टर वाई एस परमार, वो रिजाइन कर देंगे और वो बोलेंगे कि देखो अगर हिमाचल प्रदेश की सेपरेट आइडेंटिटी रखने के लिए मुझे रिजाइन करना पड़ता है, सेक्रीफाइस देना पड़ रहा है, तो मुझे बिल्कुल दुख नहीं है, बस हिमाचल प्रदेश किसी और राज्य में मर्ज ना हो ऐसा मैं चाहता हूं। और 1 नवंबर 1956 से आपका जो हिमाचल प्रदेश है वो यूनियन टेरिटरी का दर्जा पा लेता है और वहां पर अब एलजी आपके मेन हेड हो जाएंगे, ठीक है। और जो टेरिटोरियल काउंसिल बनाई जाएगी उसकी कंपोजिशन आपको इंपॉर्टेंट है पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से। जो ये टेरिटोरियल काउंसिल है ये एक इलेक्टेड बॉडी है, याद रखिएगा। इसमें 40 मेंबर इलेक्टेड हैं, 2 मेंबर नॉमिनेटेड हैं, और ये जो टेरिटोरियल काउंसिल है ये एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के द्वारा बनाई गई थी। ये था टेरिटोरियल काउंसिल एक्ट ऑफ 1956, ठीक है। इस एक्ट के थ्रू एक बॉडी बनाई गई टेरिटोरियल काउंसिल, जो कि जनरली उस टाइम की यूनियन टेरिटरीज में बनाई गई थी। और इस टेरिटोरियल काउंसिल में जो हिमाचल प्रदेश की टेरिटोरियल काउंसिल है इसमें टोटल 42 मेंबर थे, 40 इलेक्टेड थे और 2 नॉमिनेटेड थे। अब जो ये इलेक्टेड मेंबर थे इनका इलेक्शन कब हुआ? इनका इलेक्शन हुआ 1957 मई में, मई जून में इलेक्शन हुए। 1957 में सबने वोट डाले और इस वोटिंग में कांग्रेस की परफॉर्मेंस काफी अच्छी रही। और जो टेरिटोरियल काउंसिल के जो इलेक्टेड मेंबर हैं इनमें जो मेजर गवर्नमेंट होती है वो कांग्रेस की ही रहती है, ठीक है। तो यहां पर उसके बाद क्या होता है कि 15 अगस्त 1957 को फॉर्मली आपकी टेरिटोरियल, टेरिटोरियल काउंसिल को कॉन्स्टिट्यूट किया जाता है और उसके पहले हेड कौन बनते हैं? करम सिंह ठाकुर।
ठीक है, तो Karam Singh Thakur was the first head of the territorial council. लेकिन इस टाइम पर दोस्तों एक आपको एक नेगेटिव वाइब देखने को मिलेगी, एक नेगेटिव एटमॉस्फेयर देखने को मिलेगा, क्योंकि हिमाचल प्रदेश आपका पॉपुलर स्टेट, पॉपुलर गवर्नमेंट वाला स्टेट नहीं रहा है। यहाँ पर लोग वोट तो डालने जा रहे हैं, लेकिन वो एक गवर्नमेंट चुनने नहीं जा रहे हैं, वो एक काउंसिल चुनने जा रहे हैं, जहां पर कहीं ना कहीं एलजी का इन्फ्लुएंस काफी ज्यादा रहेगा और जो एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी है वो एलजी के निर्देशों के अनुसार ज्यादा काम करेगी। यहाँ पर ये जो बॉडी है एक जस्ट एक बॉडी बनाई गई है for the sake of purpose, एक कॉर्पोरेट बॉडी टाइप की बनाई गई थी, लेकिन जो मेन काम है, जो एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स है सारी, कहते हैं ना पावर्स किसके पास है वो मैटर करता है, तो पावर उस टाइम पर एलजी के पास थी। इनके पास रिस्पॉन्सिबिलिटी जरूर थी, ये एडवाइस जरूर दे सकते थे, लेकिन उस एडवाइस को मानना या ना मानना किसके पक्ष में जाता था, एलजी के पक्ष में। तो एलजी इस टाइम पर एक बहुत पावरफुल एंटिटी बन के आता है, ठीक है। और हिमाचल प्रदेश के लोग कहीं ना कहीं दुखी हो रहे होते हैं कि हमारे को जो पाँच साल का आपने डेमोक्रेटिक रूल दिया वो हमसे छीनना नहीं चाहिए था। और इसके बाद दोस्तों बहुत अच्छी कोशिश की जाएगी कि हिमाचल प्रदेश को दोबारा जो स्टेट का दर्जा है वो मिले और उसके साथ साथ वहां पर पॉपुलर गवर्नमेंट भी आए। अब बहुत सारे प्रोटेस्ट हमें बार बार देखने को मिलेंगे विद इन दी हिमाचल प्रदेश। जैसे जैसे ये एक्ट आपका फोर्स में आएगा उसके बाद 1957 में हमें एक डॉक्टर वाई एस परमार के द्वारा नेगोशिएटिंग कमेटी बनती हुई दिखती है, जो कोशिश करते हैं कि वो सीनियर कांग्रेस जो मेंबर हैं एट दिल्ली उनसे बात करे और डिमांड करे कि हमारे यहाँ पर हमें पॉपुलर गवर्नमेंट वापस दो। तो दोस्तों ये जो कोशिश है ना अभी चलनी शुरू होगी और 1956 से 66 तक हमें एक पीरियड ऑफ प्रोटेस्ट देखने को मिलेगा इन दी हिमाचल प्रदेश, जहां पर जो लोग हैं वो डिमांड करेंगे कि हमें हमारी पॉपुलर मिनिस्ट्री वापस दो, हमें हमारी लेजिस्लेटिव असेंबली वापस दो, ठीक है। क्योंकि एक राज्य में या फिर एक प्रोविंस में कब बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट हमें देखने को मिलती है, हमें तब बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट देखने को मिलती है जहां पर लोगों के पास पावर हो कि वो चुने कि हमारे रिप्रेजेंटेटिव कौन हो। तो दोस्तों ये कोशिश चलती रहेगी, आगे लेक्चर्स में हम कवर करेंगे कि किस तरीके के प्रोटेस्ट होते हैं, किस तरीके से पूरी कोशिश की जाती है कि हिमाचल प्रदेश को स्टेटहुड मिले या फिर हिमाचल प्रदेश में पॉपुलर मिनिस्ट्री वापस आए। अब ये लेक्चर हमने कवर किया, आई होप कि आप लोगों को लेक्चर अच्छा लगा होगा। तो अब आपको एक क्वेश्चन का मुझे आंसर देना है। क्वेश्चन क्या है कि who among the following was the chairman of state reorganisation commission in 1953। जो 1953 का स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन था इसके चेयरमैन कौन थे? ठीक है, ज्यादा मुश्किल क्वेश्चन नहीं है, चार ऑप्शन आपको दे रहा हूं, Fazal Ali, H M Kunzru, K M Panikkar, doctor Y S Parmar. Comment section में अभी जाइए, जल्दी से आंसर टाइप करिए, क्योंकि आई होप कि अगर आपने लेक्चर ध्यान से सुना है तो आपको ये पूरा अच्छे से पता होगा कि इस कमीशन का चेयरमैन कौन था। और ये चेयरमैन ने हमारे लिए पॉजिटिव भी बोला था कि हिमाचल प्रदेश की सेपरेट एंटिटी रहनी चाहिए, ठीक है ना। तो आपको अब इसका आंसर करना है। आई होप कि आप लोगों ने एंजॉय किया होगा। इसी तरीके से हम पूरा जो सीरीज है वो कवर करने वाले हैं। और अगर आप लोगों को कोई डाउट है, कोई भी इशू आप लोगों को लगता है रिगार्डिंग द लेक्चर और रिगार्डिंग योर प्रिपरेशन, तो you are free to call us at eight one four six two zero seven two four one या एक मेल ड्रॉप करिए hello at the rate EduTap dot co dot in पर। This is all from my side friends, thank you very much. जय हिंद, जय भारत।